मधुबन के बाबा, मधुबन के बाबा, मुरली वाले आपका क्या कहना? आपका क्या कहना?
om shanti। आज का सुविचार सभी को साथ की आवश्यकता होती है। क्या मेरे पास किसी साथी का साथ बांटने के लिए भरपूर प्रेम है? क्या करना है आज हमने? ये चेक करना है ना। आज हम इस विचार पर विचार करेंगे। तो सोलह नौ बीस के महावाक्य बाबा ने कहा, मीठे बच्चे बाप आए हैं सबके दुख हर कर सुख देने, इसलिए तुम दुख हरता के बच्चे किसी को भी दुख मत दो। बाप आए हैं सबके दुख हर कर सुख देने, इसलिए तुम दुख हरता के बच्चे किसी को भी दुख मत दो। प्रश्न, ऊंच पद पाने वालों बच्चों की मुख्य निशानी क्या होगी? ऊंच पद पाने वाले बच्चों की मुख्य निशानी क्या होगी? पहला, वह सदा श्रीमत पर चलते रहेंगे। दूसरा, कभी हट नहीं करेंगे। तीसरा, अपने आप को आप पे ही तिलक देने के लिए पढ़ाई पढ़कर गैलप करेंगे। चौथा, अपने को कभी घाटा नहीं डालेंगे। और पांचवा, सर के प्रति रहम दिल और कल्याणकारी होंगे। कौन? जो ऊंच पद पाने वाले बच्चे होंगे उनके अंदर ये निशानी है ना। बा कहते सर्व के प्रति रहम दिल और कल्याणकारी बनेंगे। उन्हें सर्विस का बहुत शौक होगा। कोई भी तुच्छ काम नहीं करेंगे, मतलब बुरा काम नहीं करेंगे, लड़ेंगे झगड़ेंगे नहीं। कौन? जो ऊंच पद पाने वाले होंगे। गीत, तूने रात गवाई सो के, दिवस गवाया खा के, हीरा जनन मोल कोड़ी तुल्ले जाए जाए जाए। कौन? मतलब हमारा श्वास, संकल्प, समय, एनर्जी सब कुछ क्या जा रहा है, फिर वेस्ट ही जा रहा है ना। और बाबा बच्चों को बता रहे हैं, बच्चे तूने रात गवाई सो के, रात तो सोने के लिए होती है। तो वहाँ का कहने का भाव है कि रात को जाकर भी क्या करो, कमाई करो।
रात को भी क्या होनी चाहिए? कमाई होनी चाहिए ना। om shanti. रूहानी बच्चे रूहानी बाप के सामने बैठे हैं। अब इस भाषा को तो तुम बच्चे ही समझती हो। रूहानी बाप, लौकिक, पारलौकिक, अलौकिक, और कोई नया समझ ना सके। हे रूहानी बच्चे, ऐसे कभी कोई कह ना सके, कहना आएगा ही नहीं। तुम जानते हो हम रूहानी बाप के सामने बैठे हैं। जिस बाप को यथार्थ रीति कोई भी नहीं जानते, बल अपने को भाई भाई भी समझते हैं। हम सब आत्मा हैं, एक बाप हैं, परंतु यथार्थ रीति नहीं जानते हैं। जब तक सम्मुख आकर के समझे नहीं, तब तक समझे भी कैसे। हम सब आत्मा हैं। बा कहते तुम भी जब सम्मुख आते हो तब समझते हो ना। तुम हो ब्राह्मण ब्राह्मणियाँ, तुम्हारा सरनेम ही है ब्रह्मा मुख वंशावली, ब्रह्मा कुमार और कुमारियाँ। शिव की तो सब आत्माएं हैं, तुमको शिव कुमार व शिव कुमारी नहीं कहेंगे, ये अक्षर रॉन्ग हो जाता है। कुमार हो तो कुमारी भी है। शिव की सब आत्माएं हैं। कुमार कुमारी तब कहा जाता है जब मनुष्य के बच्चे बनते। शिव के बच्चे तो निराकारी आत्मा है ही। मूल वतन में सब आत्मा ही रहती है, जिनको शालिग्राम कहा जाता। यहाँ आते हैं तो फिर कुमार और कुमारी बनते हैं जिस्मानी। जब आत्मा ने शरीर धारण किया तब वास्तव में तुम हो कुमार शिव बाबा के बच्चे। किसके बच्चे? कुमारियां और कुमार तब बनते हैं जब शरीर में आते हैं। तुम बी के हो, इसलिए भाई बहन कहलाते हो। अभी इस समय तुमको नॉलेज मिली है, तुम जानते हो बाबा हमको पावन बना करके ले जाएंगे। बाबा पूछ रहे हैं हम बच्चों से, क्या पूछते हैं? आत्मा जितना बाप को याद करेगी तो पवित्र बन जाएगी। आत्माएं ब्रह्मा मुख से ये नॉलेज पढ़ती हैं। चित्र में भी बाप की नॉलेज क्लियर है। शिव बाबा ही हमको पढ़ाते हैं, ना कृष्ण पढ़ा सकते हैं, ना कृष्ण द्वारा बाप पढ़ा सकते हैं। कृष्ण तो वैकुंठ का प्रिंस है, ये भी तुम बच्चों को समझाना है। कृष्ण तो स्वर्ग में अपने माँ बाप का बच्चा होगा। कौन?
भारतवासी नहीं जानते हैं ना, बा कहते स्वर्गवासी बाप का बच्चा होगा तो वैकुंठ का प्रिंस है, उनको भी कोई जानते नहीं। कृष्ण जयंती पर अपने अपने घरों में कृष्ण के लिए झूले बनाते, मंदिरों में झूले बनाते हैं ना। माताएं जाकर गोलक में पैसा डालती, पूजा करती। आजकल क्राइस्ट को भी कृष्ण मिसल बनाते हैं, ताज आदि पहनाकर माँ की गोद में दे देते हैं। जैसे कृष्ण को दिखाते हैं, अब कृष्ण और क्राइस्ट राशि तो एक ही है। वो लोग कॉपी करते हैं, नहीं तो कृष्ण के जन्म और क्राइस्ट के जन्म में बहुत फर्क है। कौन कॉपी करते? क्राइस्ट। क्राइस्ट का जन्म कोई छोटे बच्चे के रूप में नहीं होता। क्राइस्ट की आत्मा नहीं तो कोई में जाकर प्रवेश किया है। बा कहते वो विकारों से पैदा ना हो सके। आगे क्राइस्ट को कभी छोटा बच्चा नहीं दिखाते थे, क्रॉस पर दिखाते थे ना। ये अब भी दिखाते हैं, बच्चे जानते हैं धर्म स्थापन को कोई ऐसे मार ना सके। तो किसको मारा फिर? जिसमें प्रवेश किया उनको दुख मिला। बाबा कहते सतो प्रधान आत्मा को दुख कैसे मिल सकता है, बताओ। उसने क्या कर्म किए जो इतने दुख भोगे? आत्मा ही सतो प्रधान अवस्था में आती है, सबका हिसाब चुक्त होता है। इस समय बाप सबको पावन बनाते हैं। भी जिसके तन में आई उसने ये हिसाब किताब भोगा ना, दुख तो उसको हुआ। वो तो आई अपना धर्म स्थापन करके चली गई। वहां से सतो प्रधान आत्मा आकर के दुख भोग ना सके। आत्मा ही भोगती है ना, आत्मा शरीर में है तो दुख होता है। किसको? आत्मा को। मुझे दर्द है ये किसने कहा? शरीर ने। इस शरीर में कोई रहने वाला है, वह कहते हैं परमात्मा अंदर है, तो ऐसे थोड़ी कहेंगे हमको दुख है। सर में परमात्मा विराजमान है तो परमात्मा कैसे दुख भोगेगा? फिर परमात्मा ने इतने बुरे काम किए, इतना पाप किया जो सबके अंदर है, सबके दुख भोग रहा है। ये आत्मा पुकारती है, हे परमपिता परमात्मा हमारे दुख दूर करो। परलौकिक बाप को ही आत्मा पुकारती है ना। अभी तुम जानते हो बाप आया हुआ है, दुख हरने की युक्ति बता रहे हैं। बाबा कहते मुझे याद करेंगे तो तुम्हारे सब दुख दूर हो जाएंगे, कोई दुख नहीं रहेगा। आत्मा शरीर के साथ ही एवर हेल्दी वेल्दी बनती है। मूल वेतन में तो हेल्दी वेल्दी नहीं बकाएंगे ना।
वहाँ कोई सृष्टि थोड़ी है, वहाँ तो है ही शांति। कहाँ? ऊपर दुनिया में। शांति से धर्म में टिके हुए हैं, अब भी बाप आए हैं सबके दुख हर कर सुख देने के लिए। बाप किस लिए आए? सबके क्या करने हैं? बाप कहते मैं सबके दुख दूर करने के लिए आया हूँ ना। तो बच्चों को भी कहते हैं तुम मेरे बनो, किसी को दुख नहीं देना। क्या नहीं देना है? ये लड़ाई का मैदान है, परंतु गुप्त। लड़ना किसके किसके साथ हमने? बुराइयों के साथ लड़ना है ना। बाबा कहते ये जो गायन है ना, युद्ध के मैदान में जो मरेंगे वे स्वर्ग में जाएंगे, उसका अर्थ भी समझना पड़े। अब युद्ध कौन सा, लड़ाई कौन सी, ये तो पता ही नहीं है। वो तो दूसरी लड़ाई कह देते हैं ना मिलिट्री वालों को, कमांडो को। इस लड़ाई का महत्व देखो कितना है। बच्चे जानते हैं उस लड़ाई में मरने से कोई स्वर्ग में जा ही ना सके, परंतु गीता में भगवान वास है तो उनको मानेंगे तो सही ना। भगवान ने किसको कहा? उस लड़ाई वालों को कहा या तुमको कहा? सोचो अब, दोनों को कहा। उन्हों भी समझाया जाता, अपने को आत्मा समझ, बाप को याद करो, ये सर्विस भी करनी है। अब तुम स्वर्ग में अगर जाना चाहते हो तो पुरुषार्थ करो। क्या करो? पुरुषार्थ करो। लड़ाई में तो सब धर्म वाले सिख भी हैं, वो तो सिख धर्म में आएंगे ही। स्वर्ग में तो सब आ सकेंगे ना, तब आ सकेंगे जब तुम ब्राह्मणों से आकर के ज्ञान लें। अगर किसी ने स्वर्ग में आना ना तो क्या करे? पहले ज्ञान लेना है। जैसे बाबा के पास आते थे तो बाबा समझाते थे, तुम लड़ाई करते शिव बाबा की याद में रहेंगे तो स्वर्ग में आ सकेंगे, बाकी ऐसे नहीं कि स्वर्ग में राजा बनेंगे, नहीं। जास्ती उनको समझा भी नहीं सकते हो, उनको थोड़ा ही ज्ञान समझाया जाता है। किनको? बाबा किसकी बात कर रहे हैं? लड़ाई में अपने इष्ट देवता को याद जरूर रखते हैं। सिख लोग होगा, सिख होगा तो गुरु गोबिंद सिंह की जय कहेंगे। ऐसा कोई नहीं है जो अपने को आत्मा से परमात्मा को याद करे।
जितने भी धर्म हैं, अल्लाह, वाहेगुरु, जिसको भी मानते हैं, बाबा कहते बाकी हाँ जो बाप का परिचय लेंगे तो स्वर्ग में आ ही जाएंगे। सबका बाप तो एक ही है, पतित पावन। वह पतितों को कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप कट जाएंगे, और कोई उपाय नहीं है। और मैं जो सुखधाम स्थापन करता हूँ ना, उसमें तुम आ जाएंगे। लड़ाई में भी शिव बाबा को याद करेंगे तो स्वर्ग में आ जाएंगे। और क्या चाहिए? उस युद्ध के मैदान की बात और है, यहाँ और है। बाप कहते हैं ज्ञान का विनाश नहीं होता है। शिव बाबा के बच्चे तो सब हैं। अब शिव बाबा कहते हैं माँ में कम याद करो, करने से तुम मेरे पास आ जाएंगे मुक्तिधाम। फिर जो ज्ञान सिखाया जाता है ना, वह पढ़ेंगे, स्वर्ग की राजाई मिल जाएगी। कितना सहज है, स्वर्ग में जाने का रास्ता सेकंड में मिल जाता है। हम आत्मा बाप को याद करती हैं, लड़ाई के मैदान में तो खुशी से जाना है ना। कर्म तो करना ही है, देश के बचाव के लिए सब कुछ करना पड़ता है। वहाँ तो है ही एक धर्म, मतभेद की तो कोई बात ही नहीं है। बाबा कहते हैं यहाँ तो देखो कितनी लड़ाई झगड़े होते रहते हैं ना, यहाँ कितने मतभेद है। पानी पर, जमीन पर, पानी बंद कर देते हैं तो पत्थर मारने लग पड़ते हैं, एक दो को अनाज नहीं देते हैं तो झगड़ा हो जाता है। कितने मतभेद हैं। बाबा कहते अब इन मत-, मतभेदों को छोड़ो, अब क्या करो, मुझे याद करो। तुम बच्चे जानते हो हम अपना स्वराज्य स्थापन कर रहे हैं? बाबा फिर पूछ रहे हैं तुम बच्चों से, पढ़ाई से राज्य पाते हो ना? बाबा कहते याद है भी पढ़ाई पढ़ेंगे तो राज्य मिल जाएगा। नई दुनिया जरूर स्थापन होनी है, नूंद है तो खुश-, कितनी खुशी होनी चाहिए कि हमारे लिए नई दुनिया हो रही है ना, हम पढ़ाई से इतने ऊंच बन जाएंगे। कोई भी चीज़ में लड़ने झगड़ने की बात ही नहीं है। यहाँ कोई ज़मीन थोड़ी बांटनी है, या पानी बांटना है या जगह बांटनी है। रहना भी बहुत साधारण है। बाबा ने समझाया तुम ससुर जाते हो इसलिए अब वनवा में हो, सभी आत्मा जाएंगी, शरीर थोड़ी जाएंगे। शरीर का अभिमान भी छोड़ देना है।
क्या छोड़ देना है? हम आत्मा चौरासी जन्म अब पूरे हुए। जो भी भारतवासी हो बोलो भारत स्वर्ग था, अब तो कलयुग है। स्वर्ग स्वर्ग करते रहते हैं, स्वर्ग का पता ही नहीं है। तो बाबा कहते उनको समझाओ, कलयुग में अनेक धर्म हैं, सतयुग में एक ही धर्म था। भारत फिर से स्वर्ग बनना है, समझते भी हैं भगवान आया हुआ है, आगे चल भविष्यवाणी भी करते रहेंगे, वायुमंडल भी देखेंगे। तो बाप बच्चों को समझाते हैं, बाप तो सभी का है ना, सबका हक है बाप से वर्षा लेने का। ये कोई भी थोड़ा छोटा है, कोई गरीब है, कोई अमीर है, हाँ अमीर को ज़्यादा मिलेगा, गरीब को कम मिलेगा, गरीब ज़्यादा सेवा करेगा गरीब को ज़्यादा मिलेगा, अमीर को नहीं मिलेगा, सबका हक है। बाप कहते मैं आया हूँ और सबको कहता हूँ ना, मामे कम याद करो तुम्हारे भी कर्म विनाश होंगे। थोड़ी मैं गरीब को कहता हूँ तो याद कर ले और तेरे भी कर्म विनाश हो जाएंगे, और अमीर को कहूँगा नहीं नहीं तू ना याद कर, तेरे भी कर्म विनाश नहीं होने हैं ना। नहीं, माँ कहती चाहे छोटा बच्चा, चाहे छः महीने का, चाहे दो महीने का, चाहे चार महीने का, चाहे साल का, चाहे दो साल का है, सबके लिए ये ज्ञान है, बूढ़े जवान सबके लिए। अभी तो मनुष्य समझते हैं कभी भी लड़ाई हो सकती है, ये तो कल भी हो सकती है, लड़ाई जोर भरने की देरी थोड़ी लगती है। परंतु तुम बच्चे समझते हो अभी हमारी राजधानी स्थापन हुई नहीं है तो विनाश कैसे हो सकता है। बाप का पैगाम तो चारों तरफ कहाँ दिया है। पतित पावन बाप कहते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। ये पैगाम सबके कानों पर जाना चाहिए। अभी क्या जा रहा है, सबके कानों पर ये पैगाम जा रहा है ना। बल लड़ाई लगे बाउंस भी लग जाएं, परंतु तुमको निश्चय कि हमारी राजधानी जरूर स्थापन होनी है। जब तक विनाश हो ही नहीं सकता, विश्व में शांति कहते हैं, विश्व में वार होगी तो विश्व को खत्म कर देंगे। ये है विश्वविद्यालय, सारे विश्व को तुम नॉलेज देते हो। एक ही बाप आकर सारे विश्व को पलटाने माना परिवर्तन करते हैं। वो लोग तो कल्प की आयु ही लाखों वर्ष कह देते हैं ना। तुम जानते हो इनकी आयु पूरे पाँच हजार वर्ष की है। बाप फिर हम बच्चों को बता रहे हैं कि बच्चे उन बातों में नहीं चले जाना कि तो बहुत टाइम पड़ा, बहुत टाइम पड़ा है। कहते हैं क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले हेवन था। इस्लामी बौद्धि आदि सब का हिसाब किताब निकालते हैं ना, उनसे पहले दूसरे का कोई नाम ही नहीं है।
बा कहते तो तुमको कितना नशा रहना चाहिए ना, झगड़े आदि की तो बात ही नहीं है इसमें। झगड़ते वह हैं जो निर्धन के होते, तुम अब भी जो पुरुषार्थ करेंगे ना, इक्कीस जन्मों के लिए प्रारब्ध बन जाएगी। लड़ेंगे झगड़ेंगे तो ऊंच पद नहीं मिलेगा, सजाएं भी खानी पड़ेगी। कोई बात है, कुछ भी चाहिए तो बाप के पास आओ। बाबा क्या कह रहे हैं हम बच्चों को? गवर्नमेंट भी कहती है ना, तुम फैसला अपने हाथ में नहीं उठाओ। वही कहते हैं हमको विलायत का बूट चाहिए। बाबा कहेंगे बच्चे अभी तुम कहाँ हो, वन माल में बैठे हुए हो ना, वहाँ तुमको बहुत माल मिलेंगे। बाबा के सामने शुरू शुरू की बात ना, कई प्रकार के बच्चे थे ना, हाँ मुझे ऐसा चाहिए, मुझे वैसा चाहिए, ऐसा होना चाहिए। बाप तो राइट ही समझाएंगे ना, ना कि ये बात ठीक नहीं है, यहाँ तुम ये आश क्यों रखते हो महंगा महंगा पहनने। यहाँ तो बहुत सिंपल रहना चाहिए, नहीं तो देवी माना जाता है। इसमें अपनी नहीं चलानी होती है। बाबा जो कहे बीमारी आदि है, डॉक्टर आदि को बुलाते हैं, दवाई आदि से संभाल तो सबकी होती है। फिर भी हर बात में बाप बैठा है, श्रीमत तो श्रीमत है। निश्चय में विजय है ना, वो तो सब कुछ समझते हैं ना। बाप ही राय पर, बाप की राय पर चलने में ही कल्याण है। अपना भी कल्याण करना है और क्या करना है, दूसरों का भी कल्याण करना है। बाप बच्चों को देखो कौड़ी से हीरे तुल्य बना रहे हैं ना। बा कहते यहाँ वैल्यू नहीं तो वहाँ वैल्यू भी नहीं रहेगी। सर्विसेबल बच्चों को सर्विस का कितना शौक रहता है, चक्कर लगाते रहते हैं, सर्विस नहीं करते तो उनको रहम दिल कल्याणकारी कुछ नहीं कहेंगे। किनको? जो सर्विस नहीं करते हैं ना, बाबा को याद नहीं करते तो तुष काम के कहेंगे ना, कोई काम के नहीं बाबा कहते। पद भी तुष पाएंगे फिर थोड़ा ही पा लेंगे ना। ऐसे नहीं कि हमारा तो शिव बाबा से योग है, ये है ही बीके शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा ज्ञान दे सकते हैं। सिर्फ शिव बाबा को याद करेंगे तो मुरली कैसे सुनेंगे, फिर नतीजा क्या होगा? पढ़ेंगे नहीं तो पद क्या पाएंगे। बाबा देखो मुरली सुनने का भी तरीका बता रहे हैं कि बच्चे ये ऐसे मुरली सुनो कि ब्रह्मा बाबा के तन में शिव बाबा आए हैं और मुझे क्या सुना रहे हैं, वे मेरे कल्याण के लिए बातें बता रहे हैं ना। बाबा कहते पढ़ेंगे नहीं तो क्या पद पाएंगे, ये भी जानते हैं ना सबकी तकदीर ऊंच नहीं बनती है, वहाँ भी तो नंबरवार पद पाएंगे। कहाँ पवित्र तो सबको होना ही है। आत्मा पवित्र बनने बगैर शांति धाम जा ही नहीं सकते। जितना मर्जी जोर लगा लो, जितना मर्जी ज्ञान सुना लो, जब तक आत्मा पवित्र नहीं बनी है ना तब तक शांति धाम जा ही नहीं सकते। बाप समझाते तुम सबको ये ज्ञान सुनाते चलो, कोई बल अब भी नहीं भी सुनाते हैं, आगे चलकर जरूर सुनेंगे। सुनते नहीं है ना, कईयों को सुना-, सुनाने का शौक नहीं होता, तो बाबा कहते सुनना भी है सुनाना भी है। अभी कितने भी विघ्न तूफान जोर से आए तुम्हें डरना नहीं है, क्योंकि नए धर्म की स्थापना हो रही है। तुम गुप्त राजधानी स्थापन कर रहे हो। बाबा सर्विसेबल बच्चों को देखकर खुश होते हैं। तुम्हें अपने को आप ही राज तिलक देना है, श्रीमत पर चलना है, इसमें अपना हठ चल ना सके। मुफ्त अपने को घाटे नहीं डालना चाहिए। बाप कहते बच्चे सर्विसेबल और कल्याणकारी बनो। बाप बच्चों को कह रहे हैं बच्चे घाटा नहीं डालना है ना। स्टूडेंट को टीचर कहेंगे ना परंतु गैलप करो, पढ़कर गैल-, गैलप करो, तुमको 21 जन्मों के लिए सर की स्कॉलरशिप मिलती है। भी राजधानी में आ जाना है, ये बड़ी स्कॉलरशिप है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते। om shanti. धारणा के लिए मुख्य सार, संगम पर बहुत सिंपल रहना है, क्योंकि ये वनवा में रहने का समय है ना। जैसे लड़की की शादी होती है ना तो उसको फटे पुराने कपड़े पहनाते हैं ना। यहाँ कोई भी आश नहीं रखनी। बाबा का कहने का भाव है, बाबा कहते क्या नहीं करना है, यहाँ कोई भी आश नहीं रखनी है, कभी अपने हाथ में ला नहीं लेना है, लड़ना झगड़ना नहीं है। विनाश के पहले नई राजधानी स्थापन करने के लिए सबको पैगाम देना है बाप का। बाप का पैगाम देना है ना कि बाप कहते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश और तुम पावन बन जाएंगे।
और तुम पावन बनो। वरदान दे रहे हैं बाबा हम बच्चों को, सभी बच्चे वरदान लेंगे। किसी की बुद्धि इधर उधर नहीं जाएगी ना, इधर उधर नहीं घुमानी है बुद्धि। बाबा देखो वरदान दे रहे हैं, बाप द्वारा सफलता का तिलक प्राप्त करने वाले सदा आज्ञाकारी दिल तख्त नशीन भव। बाप द्वारा सफलता का तिलक प्राप्त करने वाले सदा आज्ञाकारी दिल तख्त नशीन भव। भाग्य विधाता बाप रोज अमृत वेले अपने आज्ञाकारी बच्चों को सफलता का तिलक लगाते हैं। आज्ञाकारी ब्राह्मण बच्चे कभी मेहनत व मुश्किल शब्द मुख से तो क्या संकल्प में भी ला नहीं सकते। वह सहज योगी बन जाते हैं। इसलिए कभी भी दिलकश नहीं बनो, लेकिन सदा दिल तख्त नशीन बनो। क्या बनना है बच्चों को? दिल शिकश नहीं बनना है, दिल तख्त नशीन बनना है। बा कहते हैं जो ब्राह्मण बच्चे आज्ञाकारी बच्चे हैं ना, वह मुख में कभी भी ये संकल्प नहीं ला सकते कि बड़ी मेहनत है। बा कहते रहम दिल बनो, अहम भाव और वहम भाव को समाप्त करो। वहम का कोई इलाज नहीं है, इसलिए वहम भी नहीं करना। अहम तो बा कहते क्या नहीं करना है, वहम को भी समाप्त कर दो। स्लोगन है विश्व परिवर्तन की डेट नहीं सोचो, स्वयं के परिवर्तन की घड़ी क्या करो, पक्की कर लो, प्रतिज्ञा कर लो कि हमने चेंज होना ही होना है, निश्चिंत कर दो। कौन सी विश्व परिवर्तन की डेट नहीं सोचोगे भी परिवर्तन होगा मना तब हम चेंज हो जाएंगे। बाबा कहते नहीं, टाइम कॉन्शियस नहीं बनना है। टाइम आएगा तो चेंज कर लेंगे, समय आएगा तो समय कॉन्शियस नहीं करना। क्या नहीं होना चाहिए? खुद को परिवर्तन करना, दूसरों को नहीं देखना। आज इंसान यही कहते हैं ना कि वो परिवर्तन हो तब मैं परिवर्तन हो जाऊंगा, जब वो परिवर्तन होगा तो मैं नहीं, मैं हो जाऊंगा, है ना। पहले क्या करना चाहिए उसको?
तो क्या करना है हमने? पहले अपने को परिवर्तन करना है। तो बाबा कहते, बाबा ने बच्चों को क्या बताया? विश्व परिवर्तन की डेट नहीं सोचो, स्वयं के परिवर्तन की घड़ी निश्चिंत करो। मैंने पक्का कर लो कि इस घड़ी हमने चेंज हो जाना, हो ही जाना, पक्की प्रतिज्ञा कर लो, ठीक है। गीत कौन सा था? तूने रात गवाई सो के, दिवस गवाया खा के, हीरा जनन मोल कौड़ी बदले जाए। सोचो, खुद को परिवर्तन करो कि हम किस लिए आए थे, क्या सोच के आए थे, क्या हमने पहले सोचा था, अब हम क्या कर रहे हैं, हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है, हमने बनना क्या है, इस पढ़ाई से हमें क्या फ़ायदा है, ये सोचो। ये समय नहीं आएगा। रात भी गवाती, दिन भी गवाता, अब यही थोड़ा सा समय बचा है। बाबा कहते अब भी नहीं तो कभी नहीं। अब क्या करो, ना रात गवानी है ना दिन गवाना है, हर समय क्या करना है, बाबा कहते समय संकल्प समय सब कुछ सफल करना है, श्वास हो श्वास सफल करना है, ये करो। बाप आए किस लिए? सबके दुख हर कर सुख देने, इसलिए तुम दुख हरता सुख के हर्ता के बच्चे किसी को भी दुख ना दो। ऊंच पद पाने वाले बच्चों की मुख्य निशानी क्या होगी? सोचो कौन सी निशानी होगी? फिर अब लिखना, ठीक है, लिख कर फिर क्या करना, मुझे होमवर्क पोस्ट कर देना, ठीक है। ऊंच पद पता चल जाएगा ना कि हम बच्चे क्या कर रहे हैं, अब मुरली सुन रहे हैं तो उसका चिंतन कर रहे हैं। तो कौन सी होमवर्क मिला हमें? निशानी बतानी है। जो ज़्यादा से ज़्यादा लिखेगा ना उसको फिर प्राइज भी मिलेगा। om shanti.
जो भी नए भाई बहन इस चैनल पर मुरली या कोई भी प्रोग्राम देख रहे होंगे तो प्लीज़ वो एक बार सामने दिख रहे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि कोई भी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you, have a nice day.